हाय फ्रेंड्स, मेरे चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज मैं अपने इस वीडियो में बहुत ही खास टिप्स लेकर आई हूँ, तो मेरी वीडियो में ऐसे ही लास्ट तक आप लोग बने रहिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक करिए, शेयर करिए और कमेंट ज़रूर करिए, जिससे मुझे भी पता चले कि आप लोग को कैसी मेरी वीडियो लगती है। तो आप देख सकती हैं, मैं आज अपने इस वीडियो में चार पांच टिप्स जो है आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है। तो आप देख सकते हैं इस तरह का नहाने वाला जो साबुन है मार्केट से लेकर आती हैं, तो आप डायरेक्ट इसको यूज़ करती हैं। इसको कैसे यूज करना है मैं ये बताऊंगी आपको। बस मेरी वीडियो में ऐसे ही बने रहिए लास्ट तक, स्किप करके देखेंगी तो कोई भी टिप्स छूट सकता है, इसलिए पूरी वीडियो देखिए। तो यहाँ पे देखिए, सबसे पहले मैं एक चैन ले ली हूँ इस तरह का। तो इसका जो कुंडा है ये फंसाने पे क्या होता है, जब आप पहनती हैं तो बाल में बार बार फंसता है। तो आप ये इस तरह का एक सेलो टेप ले लीजिए। पहनने के बाद इसको यहाँ पे इस तरह से सेलो टेप लपेट लेना है। देखिए अच्छे से जो फंसाने वाला एक कुंडा है उसी पे लपेटना है और इसके बाद इसे, इसे पीछे करके छोड़ देना है। आप देख सकते हैं किस तरह से, लेकिन इसको गले में पहनने के बाद ही करना है। और मैं अपना अगला टिप्स आपके साथ शेयर कर रही हूँ। इस तरह का किसी भी शॉप का डिब्बा जो खाली होता है उसको इस तरह से छोटा-छोटा कट कर लीजिए। अब इसका मैं क्या करूँगी, आप ऐसे ही देखते रहिए। अब मैं अपनी अलमारी की तरफ चलूँगी और इसे खोलकर ये जो कपड़ा मैं इस रखी हूँ इसके बीच में इसको रख लूँगी। इससे होगा क्या, इसकी जो खुशबू है वो कपड़े के बीच रखने से हल्की हल्की इसमें आएगी। जो साबुन आपको पसंद हो, आपका जो फेवरेट हो वही आपको रखिए। तो मैं यहाँ पे रख ली हूँ और अब अलमारी को बंद करूँगी।
इससे होगा क्या, मतलब ऐसा लगेगा कि जो साबुन मैं यूज कर रही हूँ हमेशा मतलब उसमें खुशबू आती रहेगी हल्की हल्की कपड़े से। अब तीसरा टिप्स मेरा है नेल पेंट को लेकर के। नेल पेंट का क्या होता है कि जो सूख जाता है, बेकार हो जाता है, हम लोग फेंक देते हैं, तो मैं यहाँ पे आपको उसका reuse बताऊँगी। आपको किसी पतीले में पानी गर्म करना है और छोटे से बाउल में लेकर के नेल पेंट को उसमें रख लेना है और इस तरह से इसको रखना है। आप देख सकते हैं किस तरह से मैं रखी हूँ। उसके बाद 10 से 15 मिनट के लिए छोड़ देना है, फिर इसको नीचे उतारना है। पानी उबलता हुआ होना चाहिए। तो यहाँ पे आप देख सकती हैं 10 से 15 मिनट के बाद मैं इसको लगा रही हूँ, कितने अच्छे से ये लग रहा है। नेल पेंट पतला हो गया है, जो गाढ़ा हो चुका था अब ये पतला हो चुका है। इसे आराम से यूज किया जा सकता है। अगर आपको लगे अभी पतला नहीं हुआ तो पानी में इस तरह से आप रख सकती हैं, लेकिन इसको गैस पे नहीं रखना है। अब गैस पे पहले जो मैं करना था वो कर ली, 10 से 15 मिनट केवल गैस पे रखना है। पहले तो आपको पानी अच्छे से बॉयल होने देना है, उसके बाद बाउल में नेल पेंट को रख करके फिर इसमें रख देना है। फिर 10 से 15 मिनट छोड़ना है। आप ऐसा करेंगे तो आपका नेल पेंट बेकार नहीं होगा कभी। तो आप देख सकती हैं इस तरह का जो साबुन है, इसका मैं पहले क्या करूँगी, देखिए जितनी साबुन आया हुआ है मार्केट से, मैं सभी साबुन को यहाँ फ्रीज़र में पहले रख लूँगी। पहले आपको फ्रीज़र में रखना है, आप देख सकती हैं मैं रख रही हूँ। और इसके बाद इसको 10 से 15 मिनट के लिए छोड़ देना है बंद करके। उसके बाद निकालना है, फिर यूज करना है। तो निकाल कर बाहर नहीं रखना है, आपको फ्रिज में ही रखना है, लेकिन फ्रीजर से अलग रखना है। तो मेरी वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइए, कौन सी ट्रिक आपको ज़्यादा अच्छी लगी है। और मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन भी प्रेस करें, जिससे मेरी सारी वीडियो आप तक आसानी से पहुंच सके। Thank you मेरी वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों को।